Good morning dear students. बेटा आज हम वर्कशीट टू सॉल्व करेंगे। Topic is living and non living things. So question is, read the following sentences, underline the living things and circle the non living things. आपको बेटा नीचे दिए सेंटेंसेस को पढ़ना है और लिविंग थिंग्स को अंडरलाइन करना है और नॉन लिविंग थिंग्स को सर्कल। <clears throat> बेटा ध्यान रखना है, जो लिविंग थिंग्स हैं उनको आपको अंडरलाइन और जो नॉन लिविंग थिंग्स हैं उनको सर्कल करना है। First is the boy was playing with the dog. जो लड़का है वो कुत्ते के साथ खेल रहा है, खेल रहा था, ठीक है। तो जो लड़का है और जो कुत्ता है डॉग, वो क्या है बेटा यहाँ पर? लिविंग थिंग। तो बेटा लिविंग थिंग को हमें क्या करना है? अंडरलाइन। तो हम बॉय को भी अंडरलाइन करेंगे और डॉग को भी। क्लियर? आप बेटा किसी को, किसी थिंग को, पर्सन को कैसे आप लिविंग और नॉन लिविंग थिंग में कैटेगराइज करोगे? बेटा आपको मैंने उनके फीचर्स कराए थे, आपको उन फीचर्स को देखने हैं, वो जिस पर एप्लीकेबल होंगे वो लिविंग होगा या नॉन लिविंग होगा, कि उस पार्टिकुलर थिंग या पर्सन पर लिविंग थिंग के फीचर्स फिक्स होते हैं या फिर नॉन लिविंग थिंग्स के, ठीक है। जैसे बॉय है, बॉय के ऊपर बेटा लिविंग थिंग्स के जितने भी फीचर्स हैं सारे क्या कर रहे हैं, सूट हो रहे हैं, तो ये क्या है? लिविंग थिंग। क्लियर बेटा? इसी तरह बेटा देखो, paper can be made from plants. Paper को हम प्लांट से बना सकते हैं। पेपर क्या है बेटा? Non living things. Paper ना तो मूव कर सकता है, ना रिप्रोड्यूस कर सकता है, ना ब्रीथ कर सकता है। क्लियर? प्लांट्स क्या है? लिविंग थिंग। तो हम प्लांट्स को अंडरलाइन करेंगे, पेपर को सर्कल करेंगे। Clear? Then wood is use to make pencil. Wood से हम लकड़ी से क्या बनाते हैं? पेंसिल्स बनाते हैं, ठीक है। देखो पेंसिल्स और वुड दोनों क्या है? नॉन लिविंग थिंग है, तो हम क्या करेंगे? सर्कल करेंगे। Clear? Four people can play a game of carrom. चार लोग हैं वो एक कैरम का गेम खेल सकते हैं, ठीक है। तो पीपल क्या है यहाँ पर? लोग, ठीक है। लोग क्या है यहाँ पर? Living thing. Clear? और जो कैरम है वो क्या है बेटा यहाँ पर? नॉन लिविंग थिंग, ठीक है। Then the last is the cat sat on a tuft of grass under a tree. जो बिल्ली थी वो कहाँ बैठ गई? घास पर बैठ गई पेड़ के नीचे, ठीक है। जो बिल्ली है और जो ट्री है दोनों क्या है बेटा यहाँ पर? लिविंग थिंग। तो हम इसको क्या करेंगे? अंडरलाइन। क्लियर बेटा? This is the solution of your worksheet. I hope this is clear to all of you. Thank you बेटा।